Morning students, class 4th, subject science. Dear learner, we are learning chapter number 5, more about insect. हम लोग कीट कीट पतंगों के बारे में और ज़्यादा जानकारी इकट्ठा कर रहे हैं। कीट पतंगों के बारे में हम जो जानते हैं उससे और ज़्यादा सीखने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसके पहले हमने पहले वीडियो में कुछ कीट पतंगों के बारे में हमने डिस्कशन किया था। आज पेज नंबर थर्टी एट पर हम दूसरे पैराग्राफ से पढ़ेंगे। पहला पैराग्राफ हमने पढ़ और समझ लिया था, आज हम दूसरे पैराग्राफ से पढ़ेंगे। Insect are very adaptable and are found almost everywhere on the earth. जैसे देखिए कि कुछ जो अपने आप को एडॉप्ट नहीं कर पाते हैं, हर कंडीशन में अपने आप को एडॉप्ट नहीं कर पाते हैं। जैसे मछली है, मछली है पानी में तो अपने आप को एडॉप्ट कर पाती है, लेकिन ज़मीन पर अपने आप को एडॉप्ट नहीं कर पाती है। ऐसे एनिमल हैं, हम लोग हैं, हम लोग ज़मीन पर तो अपने आप को एडॉप्ट कर लेते हैं, लेकिन पानी में अपने आप को एडॉप्ट नहीं कर पाते हैं। लेकिन इंसेक्ट के बारे में ऐसा नहीं है। Insect are very adaptable and are found almost everywhere on the earth. तो पृथ्वी पर हर जगह ये अपने आप को एडॉप्टेबल कर लेते हैं, अपने आप को अनुकूलित कर लेते हैं। एयर में भी इंसेक्ट रहते हैं, लैंड ज़मीन पर भी रह लेते हैं, वाटर पानी में भी रह लेते हैं, and even beneath the soil और मिट्टी के अंदर भी रह लेते हैं। And the plant and animal, plant के ऊपर भी रह लेते हैं, एनिमल जानवर के ऊपर भी रह लेते हैं। है ना इंटरेस्टिंग बात कि एनिमल, ये इंसेक्ट जो हैं, कीट पतंगे जो हैं, ये हर जगह अपने आप को सरवाइव कर लेते हैं, एडॉप्टेबल, एडॉप्ट कर लेते हैं। There are several kind of insect. तो कीट पतंगों के इंसेक्ट के बहुत सारे प्रकार हैं। दे डिफर इन साइज, ये आप size, shape, colour and other feature. तो ये अपने आकार, रंग और संरचना में अलग-अलग होते हैं। Insect do not have a skeleton. तो इसके पहले आपने पढ़ा होगा कि एनिमल में क्या होता है, स्केलेटन होता है, कंकाल तंत्र होता है। तो स्केलेटन सिस्टम होता है, जैसे हड्डियों का ढांचा होता है, लेकिन इंसेक्ट में ऐसा नहीं है, इनमें हड्डियों का ढांचा नहीं होता है। They have a hard outer covering called exoskeleton. तो इनका जो बाहरी आवरण होता है वो कड़ा होता है और उसी को एक्सोस्केलेटन कहते हैं। This provide the necessary support as well as flexibility to their body. तो यही इस एक्सोस्केलेटन क्या करता है, इस इंसेक्ट को फ्लेक्सिबिलिटी देता है, शरीर को लचीलापन देता है और साथ में इसको सपोर्ट भी देता है, सहायता भी प्रदान करता है। कौन? लचीलापन और सहायता कौन देता है? एक्सोस्केलेटन। एक्सोस्केलेटन जो होता है वो इंसेक्ट के बॉडी को लचीलापन बनाता है और सहायता, सपोर्ट भी प्रदान करता है। इंसेक्ट है थ्री पेयर्स ऑफ लेग्स। तो इंसेक्ट में तीन जोड़े पैर होते हैं। तीन जोड़े मतलब थ्री पेयर, तो तीन जोड़े पैर होते हैं। तो हमारे पास जैसे एक जोड़ी है, एक जोड़ी पेयर में दो होते हैं, तो थ्री पेयर का मतलब कुल कितने पैर हो गए? सिक्स। थ्री पेयर वो लेग होते हैं। Their body is divided into three part. तो इंसेक्ट का जो बॉडी है वो तीन भागों में बटा रहता है। Each of which has function to carry out, और हर भाग अपना अपना फंक्शन करता है। अब इंसेक्ट के बारे में ये एक्सोस्केलेटन, ये फिगर दिया गया है। तो the body of an insect, तो एक कीट का जो बॉडी है, शरीर है, उसके बारे में आपको बताया जा रहा है। An insect body consist of three part. तो जो इंसेक्ट की बॉडी, शरीर के तीन भाग होते हैं, head, thorax, thorax, chest and abdomen, stomach. तो इसके जो इंसेक्ट का शरीर तीन भागों में बटा होता है। एक पहला क्या है? हेड है, दूसरा थोरैक्स है और चेस्ट जिसको क्या कहते हैं? चेस्ट कहते हैं, और एब्डोमेन, स्टमक। एब्डोमेन को ही क्या कहते हैं? स्टमक कहते हैं। और थोरैक्स को क्या कहते हैं? चेस्ट कहते हैं। तो तीन भाग हैं, कौन? हेड, चेस्ट और स्टमक। ऐसे भी आप कह सकते हैं हेड, चेस्ट और स्टमक। तो हेड के बारे में पहले हम पढ़ते हैं। ये इंसेक्ट का वो फिगर दिया गया है, तो इसके बारे में पढ़ते हैं। ये एंटीना है, हेड है, विंग है, हेड सिर है, विंग है, पंख है, थोरैक्स है, वक्ष है, जिसको क्या कहते हैं? वक्ष, और एब्डोमेन पेट है, कंपोजिट आई है, लेग्स हैं। तो body of an insect. Head, insect है वे पेयर ऑफ एंटीना। तो शरीर में इसके जो इंसेक्ट है वो इसमें एक जोड़ी क्या होता है? एंटीना होता है। जैसे आपका जो, जो टीवी होता है, जो टीवी का एंटीना आपकी छत पर लगा रहता है, तो ये क्या करता है? एंटीना जो वाइब्रेशन आती हैं, जो सिग्नल आते हैं, वो एंटीना क्या करता है? कैच करता है। तो जैसे आपकी टीवी का एंटीना है, जो दूरदर्शन के कार्यक्रम आते हैं उनको कैच करता है, तो इंसेक्ट का भी एंटीना है, ये भी कुछ बताता होगा। तो, तो इसमें क्या है, ये क्या बताता है? इंसेक्ट के बारे में बताता है कि कहाँ कैसा साउंड हो रहा है, कैसे वो बाहरी दुनिया में क्या हलचल हो रही है, ये सारा इंफॉर्मेशन इंसेक्ट का जो एंटीना है ये सारी इंफॉर्मेशन इंसेक्ट को देता है। तो insect have a pair of antenna, तो इंसेक्ट में एक जोड़ी एंटीना होता है, ये पेयर ऑफ आई, एक जोड़ी आँख होती है, and mouth part on their head, और इसके माउथ पार्ट होते हैं, हेड, हेड होता है। They use their antenna to detect odour, smell. तो अब एंटीना के बारे में बता रहा है कि ये एंटीना करता क्या है, डिटेक्ट, डिटेक्ट मतलब होता है पता लगाता है, खोज करता है। ऑर्डर, स्मेल, बाहर कैसा स्मेल हो रहा है, कैसा, कैसी गंध आ रही है। वाइब्रेशन, वाइब्रेशन मतलब कंपन, कौन सी, कौन सा कीड़ा वो कंपन का, जैसे कंपन होता है ना, जैसे घंटी बजाते हैं तो उसका वाइब्रेशन हमको दूर तक सुनाई देता है। तो ऐसा भी कोई जानवर अगर उड़ करके गया है या बाहरी दुनिया में कोई हलचल हो रही है तो उसके वाइब्रेशन से ही ये पता लगा लेता है कि इधर इसको खतरा है कि नहीं है। एंड साउंड, और आवाज़ का भी पता लगाता है। एंटीना इसको बता देता है कि बाहर कैसी आवाज़ हो रही है। दे हैव कंपोजिट आई, और इनके पास हम लोगों की आई जैसा, आँखों की जैसा इनके पास आँख नहीं होता है, बल्कि इनके पास आँखें कैसी होती हैं, कंपोजिट आई होती हैं। दैट है थाउजेंड ऑफ लेंसेज, तो हमारी आँखों में केवल एक लेंस लगा होता है और एक ले हमारी आँखों में वन लेंस है, और वन लेंस तो दो आँखें हैं तो दोनों आँखों में एक एक लेंस लगा हुआ है। तो इससे हम इतना सारी चीज़ें देखते हैं, और इनकी आँखों में जो इंसेक्ट की आँखें हैं इनमें कितने लेंस लगे हैं, थाउजेंड्स ऑफ लेंसेज, हजारों लेंस लगे हुए हैं। आप सोच लीजिए, जब हम हमारी आँखों में एक एक लेंस है, हम इतनी सारी चीज़ें देखते हैं, तो जिसकी आँखों में हजारों लेंस लगे हुए होंगे वो कितनी सारी चीज़ों को देखते होंगे। These help them to detect the motion of thing around them, तो ये हजारों लेंसों वाली जो आँखें हैं इनकी, ये पता लगाने में मदद करती हैं मोशन ऑफ थिंग्स, वस्तुओं में कैसी गति हो रही है, कैसी गति कर रही हैं वस्तुएँ, अराउंड देम, उनके चारों तरफ, इंसेक्ट के चारों तरफ जो वस्तुएँ गति कर रही हैं वह कैसे गति कर रही हैं। The mouth part of the insect can be be of different types depending on their food. तो जो माउथ पार्ट होता है, जो मुंह के अंग होते हैं इंसेक्ट के, वो अलग-अलग इंसेक्ट में डिफरेंट टाइप्स होते हैं, डिफरेंट अलग विभिन्न प्रकार के होते हैं, डिपेंडिंग ऑन their food. जे, जे जैसे भोजन पर वो डिपेंड होता है वैसा ही उसका माउथ पार्ट होता है। मेनी इंसेक्ट लाइक ग्रासहॉपर, तो बहुत से कीड़े जैसे टिड्डी हैं, बहुत से इंसेक्ट कीट पतंग जैसे वो टिड्डी है एंड बीटल्स, बीटल्स मतलब झींगुर, झींगुर को भी आपने देखा होगा बरसात के दिनों में झींगुर जो है वो आवाज़ विभिन्न वो तरह की आवाज़ निकालते हैं, तो वो क्या होते हैं, beetles. Have chewing types of mouth part. तो जो ग्रास हॉपर होता है, टिड्डा होता है या झींगुर होता है, इनके पास जो माउथ पार्ट होता है वो चीविंग चबाने वाला होता है, जिससे वो चबा सकते हैं। Some other like butterflies and moth have sucking type of mouth part. और कुछ कीट पतंगे ऐसे हैं जिनके पास, जैसे बटरफ्लाई है, तितली है, इनके पास जो माउथ पार्ट होता है वो सकिंग टाइप होता है, वो सक करते हैं, चूस लेते हैं। तो फिर वो कह रहा है Bingo's challenge, how do how do composite eyes have insect insect from their enemies, how do composite eye save. तो पूछ रहा है कैसे कंपोजिट आई बचाती है इंसेक्ट फ्रॉम their enemies. तो शत्रु से इंसेक्ट की जो आँखें हैं वो शत्रु से उसे कैसे बचाती हैं। तो जो हजारों लेंसों वाला जो आई है वह उसको पहले से ही इंफॉर्मेशन दे देता है कि बाहरी दुनिया में ऐसी हलचल है, ऐसे शत्रु हैं, वो दूर से ही देख लेता है कि हमारे ऊपर खतरा है, तो वह अपने आप को बचा लेता है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आप ये इंसेक्ट का वो फिगर बनाएंगे, बॉडी ऑफ इंसेक्ट, इंसेक्ट का फिगर बनाएंगे, उसके पार्ट्स को भी लिखेंगे आप, और ये जो फिगर है वो पेंसिल से बनाएंगे, पेंसिल से इंसेक्ट का फिगर बनाएंगे, इसके बॉडी पार्ट्स को लिखेंगे और इसके बारे में भी लिखेंगे, है ना, वेरी इंटरेस्टिंग इंसेक्ट। तो इंसेक्ट के बारे में जानना कितना वो महत्वपूर्ण है कि इसमें एंटीना लगे होते हैं जो इसको बाहरी दुनिया की हलचल को पहले से ही बता देते हैं, इसकी कंपोजिट आई होती हैं जो दूर से ही शत्रु का अनुमान इसको लगा देती हैं, दूर से ही शत्रु के बारे में ये जान लेता है। तो और इनके पास सकिंग ट्यूब होती है जिससे ये होस्ट से जो अपने फूड हैं उसको सक कर लेते हैं। जैसे मच्छर होता है ना, मच्छर में भी क्या होता है, सकिंग ट्यूब होता है, और वो सकिंग ट्यूब की सहायता से ही आपके शरीर से जो ब्लड है वो सक कर लेता है। तो है ना वेरी इंटरेस्टिंग। तो आप इंसेक्ट के का वो फिगर बनाएंगे, इसके बारे में लिखेंगे। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको इंसेक्ट के बारे में इंसेक्ट के बारे में जो आपका नॉलेज पहले से था उस नॉलेज को और इंक्रीज करेगा और बढ़ाएगा। और नेक्स्ट वीडियो में हम इंसेक्ट के बारे में जो आपका नॉलेज है उसको और बढ़ाने की कोशिश करेंगे। Thank you, have a nice day.